Poco F4 device के लिए यहाँ पे अनदर अपडेट आ चुका है जो कि ईवो का है। इसका अपडेट भाई आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है और आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले कि जो अपडेट है ये हमें कैसा देखने को मिलता है और क्या क्या चीज़ें यहाँ पे वर्किंग देखने को मिलती है। स्पेशली यहाँ पे जो Customization दिए गए हैं वो आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पसंद आने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पे इंटरेस्टिंग देखने को मिलता है। तो लास्ट तक वॉच करते रहिएगा, मैं आपको सारी जानकारी दे दूंगा कि ये रोम कैसा परफॉर्म करता है, बाकी चीज़ें कैसी है और साथ साथ इसे इंस्टॉल कैसे करना है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe और अपना ओपिनियन शेयर जरूर करना। यहाँ पे पूरा आपको नथिंग ओएस जैसा फील देखने को मिलता है, जहाँ पे कई सारे शॉर्टकट आपके अप्लाई हो जाते हैं आपके लॉक स्क्रीन पे, जहाँ से आप इन्हें वन टाइम में एक्सेस कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे मैं कर पा रहा हूँ। बाकी यहाँ पे आप देख पाओगे बाकी अदर ऑप्शंस वगैरह भी आपको यहाँ पे दिखाई देता है। साथ साथ यहाँ पे आपको जो पूरा पिक्सल ओएस जैसा फील आता है, क्योंकि उसी तरीके से यहाँ पे लॉन्चर दिया गया है, तो ये चीज़ मुझे अच्छा लगा। ये है आपका सेटिंग का नॉर्मल सा ई वाई जो कि आप देख पा रहे हो और मोस्टली सभी में ऐसा होता है, बट क्या कुछ यहाँ पे डिफरेंट है वो हम देखेंगे, Customization क्या है वो देखेंगे। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ईवो का एक्स वर्जन 15 एंड्रॉयड है और इसका जो खुद का वर्जन है वो है 10.5, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अप्रैल 5 का सिक्योरिटी पैच है। यहाँ पे आप नो कर्नल देख पाओगे, डिफॉल्ट दिया गया है, मेंटेनर का आपको नेम दिखाई देता है और बिल्ड डेट यहाँ पे 12 का है और बिल्ड नंबर वगैरह यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। साथ साथ बैक आते हैं तो सबसे नीचे आपको बॉटम पे एक्सेसिबिलिटी, उसके बाद digital wellbeing, security and privacy देखने को मिलेगा। यहाँ पे हम आते हैं डिवाइस लॉक के ऊपर, तो आपको वही नॉर्मल से ऑप्शन देखने को मिलते हैं जो कि आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे मोड सिक्योरिटी के अंदर आपको देखने को मिल जाता है क्लिप बोर्ड को ऑटो क्लियर करने का टाइमर, जो कि आप अपने हिसाब से जितना चाहो उतना है जो रख सकते हो, ताकि आपके जो कार्ड है वो गायब हो सके। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है हाइड डेवलपर स्टेटस, जो कि बहुत सारे लोगों के काम की चीज़ है। यहाँ पे हाइड कैप्चर का ऑप्शन आपको मिल जाता है, रिस्ट्रिक्शन वगैरह का ऑप्शन मिल जाते हैं और बाकी यहाँ पे आपका डिवाइस इनक्रिप्टेड रहता है, जो कि अच्छी बात है। बाकी यहाँ पे बैक की ओर आते हैं तो आपको देखने को मिलता है सिस्टम, जहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे बटन से रिलेटेड नॉर्मल से Customization, जो कि मोस्टली आपने जो देख रखा है मोस्टली custom rom के अंदर। फाइल ट्रांसफर या आपने नीट के हिसाब से यहाँ पे ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो, जो कि एक टाइम पहले डेवलपर के अंदर घुसा रहता था, अब ये बाहर आ चुका है। यहाँ पे डिवाइस का डायग्नोसिस दिया गया है, जहाँ से आप कई सारी चीज़ें चेक कर सकते हो कि डिवाइस प्रॉपर काम कर रहे हैं या नहीं। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है जो कि आजकल मोस्टली डिवाइस में ऐड होने लग गया है। यहाँ पे आपको बॉटम पे ही प्रोफाइल मिल जाता है, जिससे आप अपने फ़ोन का परफॉर्मेंस बूस्ट करके बेस्ट रिजल्ट निकाल सकते हो, चाहे वो गेमिंग का हो या एडिटिंग का हो या बाकी चीज़ों का हो। और मैंने इन्हें चेक कर रखा है नॉर्मल तरीके से भी और हाई तरीके से भी, ताकि आपको बता सकूँ कि नॉर्मल में कैसा परफॉर्म करता है और हाई में कैसा, तो मैं आगे आपको दिखाऊंगा। और ये हमारा इसका गेम बार, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा गेमिंग के टाइम पे। आपको एफपीएस वगैरह और टेम्परेचर वगैरह, यूजेज वगैरह सारी चीज़ें आप यहाँ पे इनेबल कर सकते हो अपने नीड के हिसाब से, जो कि यहाँ पे आपको दिखाई देता है। और ये भाई मैंने क्या कर डाला, पूरा स्क्रीन पे ही है तो आगे आप टच ही काम नहीं कर रहा है। बहुत ही गंदा वाला यहाँ पे प्रॉब्लम आ गया था, जैसा कि आप देखो कि इसे ऑन करते ही मैंने जो सेटिंग ऑन कर रखा है ये पूरे डिस्प्ले पे ओवरले हो गया है, अब कोई भी चीज़ काम नहीं कर रहा है। मैंने रिबूट भी कर लिया, लेकिन यहाँ पे जो ये ओवरले हो गया, टच काम नहीं कर रहा है। तो ये चीज़ मुझे लगता है सॉल्व होने की चाहिए, जो कि दिक्कत है, बट हाँ सॉल्व का एक तरीका है।
बस आपको सिंपल यहाँ से क्यूएस को ड्रॉ करना है, एडिट पे आना है, यहाँ पे सर्च करना है कि आपका गेम बार किधर है। बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे बस गेम बार को सर्च करके जो सामने रख लेना है, जो कि मैंने यहाँ पे रख लिया। अब सिंपल यहाँ से आपको इसे ऑफ कर देना है। जैसे आप ऑफ करोगे यहाँ पे पूरा ओवरले खत्म हो चुका है। अब सिंपल जो इशू यहाँ पे क्रिएट करके दिया था आपको इस तरीके से, उसे आप यहाँ से फिर से जो कर सकते हो। अब देख सकते हो यहाँ पे ये चीज़ें हमारे जो मूव कर रही है और यह स्मॉल हो गया। लेकिन प्रॉब्लम क्या था कि जैसे हम यहाँ पे एक चीज़ को ऑन कर रहे थे पूरे डिस्प्ले पे ओवरले कर रहा था, जिससे दिक्कत कर रहा था। तो इसे थोड़ा सा बच के रहना, अदरवाइज मैंने आपको प्रोसेस बता दिया कैसे इसे ठीक करना है, अदरवाइज दिमाग ख़राब कर देगा। बाकी यहाँ पे जितने भी फीचर्स है वो काम कर रहे हैं, बस वही एक है जो ओवरले प्रॉब्लम कर देता है, जिसे आप सॉल्व कर सकते हो। बाकी यहाँ पे बैक की ओर आते हैं तो आपको देखने को मिल जाता है बैटरी, जहाँ पे आपको दिखाई देगा charging control, idle drain, fast charging, widget और यहाँ पे फिर से बैटरी का डायग्नोसिस दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है कि अगर आपको बैटरी लगता है कि भाई सही काम नहीं कर रहे या बैटरी में इशू है तो इन सभी चीज़ों की हेल्प से आप चेक कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है जो कि आपको देखने को मिल जाता है। अनदर बैकअप वगैरह का है, स्टोरेज का है, Wallpaper स्टाइल आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है, जहाँ पे कुछ यहाँ पे एक्स्ट्रा Wallpaper दिए गए हैं इसके सिस्टम डिफ़ॉल्ट वाले, जो कि आप यूज कर सकते हो या फिर आप अपने हिसाब से अलग से डाल सकते हो। अनदर यहाँ पे शॉर्टकट्स वगैरह आपको देखने को मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पे होम पे आते हैं तो आपको यहाँ पे कलर को चेंज करने के ऑप्शंस वगैरह है जो देखने को मिलते हैं ग्रिड वगैरह के। डिस्प्ले के अंदर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है ब्राइटनेस वगैरह है, टाइम आउट है, डार्क मोड के अंदर प्योर ब्लैक का भी ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। बाकी यहाँ पे आपको रिफ्रेश रेट के ऑप्शंस मिल जाते हैं, यहाँ पे स्क्रीन प्रोटेक्शन मोड देखने को मिल जाता है, टच को इंक्रीज करने के ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, हाई का ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पे डीसी डिमिंग हाई यानी एच बी एम, जिससे आप ब्राइटनेस को बूस्ट कर सकते हो। यह मोड काफ़ी हेल्पफुल है, जो कि मे बी आपने पिछला ईवो यूज किया होगा तो देखने को मिला होगा। मैंने फर्स्ट टाइम इस डिवाइस का रिव्यू किया इसलिए मैं बता रहा हूँ सारी चीज़ें। जहाँ पे आप चाहो तो अपने हिसाब से कुछ चीज़ें कर सकते हो, जैसे कि ऐप अगर एक्टिवेट करते हो तो क्या क्या चीज़ें वहाँ पे एक्सेस होनी चाहिए, डिस्प्ले के अंदर क्या क्या बदलाव आने चाहिए, जैसे कि ग्रे स्केल कर दो या आप डार्क कर दो, डिम Wallpaper कर दो, इनेबल डार्क मोड कर दो। ये सारे ऑटो टास्क अगर आप क्रिएट करके रख दोगे तो अपने हिसाब से वो काम करने लग जाएंगे। और ये वाला फीचर्स मैं पर्सनली यूज करता हूँ अपने एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा के अंदर, और ये यहाँ पे मिल रहा है तो आप यहाँ पे रख सकते हो ताकि नाइट में ऑटो जो डार्क मोड वगैरह चला जाए, बैटरी सेविंग वगैरह ऑन हो जाए और मॉर्निंग में टाइम आते ही ये सारी चीज़ें वापस से ऑफ हो जाए। ये चीज़ मैं पर्सनली यहाँ पे यूज़ करता हूँ, जहाँ पे कॉलिंग वगैरह, साउंड्स वगैरह, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मैनेज हो जाती है और ये आपके काफ़ी हेल्प करने वाला है डेली लाइफ में अगर आप इसे यूज करना चाहते हो तो। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स ऐड हुआ है। साथ ही साथ साउंड के प्रोफाइल में नीचे की आपको देखने को मिलता है डॉल्बी का इफेक्ट, जो कि आप यूज कर सकते हो। क्लियर स्पीकर वगैरह है, यहाँ पे क्लियर कॉलिंग का भी एक फीचर्स दिया गया है जिससे आपको वॉइस कॉल में दिक्कत नहीं आएगी। और यहाँ पे हैप्टिक दिए गए हैं आपके कॉलिंग से रिलेटेड, और सिस्टम हैप्टिक्स भी यहाँ पे दिए गए हैं जो कि आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है जो कि नोटिफिकेशन हिस्ट्री शो करेगा। बाकी बॉटम पे आने पे ज़्यादा कुछ है नहीं।
ऐप्स के अंदर आपको देखने को मिल जाता है क्लोन ऐप का फीचर्स, जो कि आप यहाँ से किसी भी एप्लीकेशन को सिंगल क्लिक पे क्लोन कर सकते हो, बस थोड़ा सा टाइम लेगा और आपका क्लोन करके दे देगा। तो देखते हैं क्लोन हुआ या नहीं। और फर्स्ट टाइम ये थोड़ा इस तरीके से जैसे कि आप देख रहे हो ना करता है, लेकिन क्लोन क्रिएट कर देता है। और ये चीज़ भाई मैंने बाकी अदर डिवाइस में भी देखा है, सिर्फ इस रोम के साथ ऐसा नहीं है, तो टेंशन मत लेना कि थोड़ा अलग तरीके से बिहेव कर रहा है। बाकी ऐप्स लॉक वगैरह आपका काम करता है और हाँ इसमें आपको दिक्कत नहीं आती। पसीना लगा हुआ है यार हाथ पे, तो ये देखो यहाँ पे है और मैंने यहाँ पे कई सारे एप्लीकेशन को लॉक भी कर रखा है और ये प्रॉपर काम भी करते हैं। बाकी क्लाउड मीडिया है, साइड बार जो कि हमारा एंड्रॉयड 15 वाला है वो आपको देखने को मिल जाता है। अनदर यहाँ पे आपको कनेक्टिंग नेटवर्क और बाकी कॉमन से ऑप्शंस वगैरह। और देखो पॉपअप किस तरीके से आया है बैटरी सेविंग का, क्योंकि बैटरी यहाँ पे खत्म होने वाला है। यहाँ पे थीम के अंदर आते हैं तो Wallpaper के अंदर है जो Wallpaper ब्लर का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आप होम लॉक या बाकी जगहों पे भी इसे रख सकते हो। यहाँ पे डीम का भी ऑप्शन मिलता है, डीम का जो लेवल है वो भी आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ये चीज़ आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो। बट यहाँ पे अभी देखो जब भी मैं ये करता हूँ सिस्टम यूआई एक बार रिफ्रेश होने के लिए आता है ऑप्शन, लेकिन यूआई रिफ्रेश नहीं हो रहा है। यूआई नहीं रिफ्रेश होने की वजह से यहाँ पे कोई भी इफेक्ट आपको देखने को नहीं मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पे Wallpaper के अलावा आपको देखने को मिल जाता है ब्राइटनेस स्लाइडर, कई सारे ऑप्शन, जिनमें से एक ब्राइटनेस स्लाइडर मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। और कंट्रोल सेंटर का लुक पूरा का पूरा डिफरेंट है, क्योंकि स्टार्टिंग पे ऐसा नहीं रहता है। साथ साथ यहाँ पे ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे बदल सकते हो, वॉल्यूम के स्टाइल्स वगैरह, लॉक अनलॉक के साउंड सिस्टम, फॉन्ट्स वगैरह भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे मोर थीम आइकन है, ब्लर के ऑप्शन है, सिग्नल वगैरह के आइकन यहाँ पे चेंज कर सकते हो। बूट के कई सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, जिनमें से एक मैं यूज कर रहा हूँ कोल्ट वाला। बाकी आपको यहाँ पे जो भी चाहिए इतने में से किसी एक को सिलेक्ट कर सकते हो, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई देगा रिबूट के टाइमिंग पे, और इसका प्रीव्यू भी आपको हैंड टू हैंड नजर आ जाएगा। स्क्रीन ऑफ एनिमेशन भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। अनदर आता है लॉक स्क्रीन, जहाँ पे कुछ क्लॉक के फेसेज दिए गए हैं, जो कि आप अपने लॉक स्क्रीन पे अप्लाई कर सकते हो, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। विजेट्स जो कि मैं आपको लॉक स्क्रीन पे शो किया था वो सारी चीज़ आप यहाँ से चाहो तो डिसेबल कर सकते हो वन क्लिक पे, और सब कुछ आपका नॉर्मल हो जाएगा, या फिर आप यहाँ से इसे ऑन कर लो। और उसके बाद यहाँ पे सभी के शॉर्टकट्स आप चेंज कर सकते हो, इतने शॉर्टकट आपके सामने अवेलेबल रहते हैं, तो जो भी शॉर्टकट जैसे अरेंज करना है अरेंज करके अप्लाई कर दो। उसके बाद यहाँ पे चार्जिंग स्टेटस है, आप ए ओ डी सेट कर सकते हो इमेज वगैरह, जो कि आप गैलरी से पिक करके लगा सकते हो, जो कि मुझे पसंद नहीं आता, बट बहुत सारे लोग यूज करते हैं, तो आप भी यूज कर लेना। उसके बाद यहाँ पे रीपर का ऑप्शन मिल जाता है, पॉकेट डिटेक्शन का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। क्विक सेटिंग के अंदर ब्राइटनेस स्लाइडर, ऑटो ब्राइटनेस, यहाँ पे हेडर इमेज वगैरह भी आप रख सकते हो। कई सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलते हैं इमेज के, जो कि आप यहाँ से आप बदल सकते हो। रिमोट वगैरह से भी आपको ऑप्शन मिलते हैं। तो अलग अलग ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, जिनमें से एक मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ और ये प्रॉपर काम करते हैं, तो इसमें आपको दिक्कत नहीं आती। वहीं पे आपको देखने को मिलता है विजेट्स वगैरह, उसके स्टाइल्स वगैरह, यहाँ पे अलग अलग ऑप्शंस भी आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे आपको secure Q styles required unlock देखने को मिलता है और ब्लूटूथ का भी ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देता है। स्टेटस बार के अंदर क्विक पुल डाउन है, यहाँ पे आपको मिलता है क्लॉक के customization, network traffic, battery inductor वगैरह, जिसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं बैटरी से रिलेटेड, जो भी आपको चाहिए वो आप यहाँ पे रख सकते हो।
बाकी यहाँ पे आपको बैटरी स्टेटस ब्लूटूथ का भी शो कर देगा। यहाँ पे कलर आइकन चाहिए वो रख सकते हो, नोटिफिकेशन काउंटर चाहिए या फिर नॉर्मल वो भी आप यहाँ पे ऑन कर सकते हो। बाकी पावर मेनू पे आपको नॉर्मल से ऑप्शंस मिलते हैं, जिनमें से जो भी आपको चाहिए वो आप रख सकते हो। एडवांस मेनू को आप ऑफ भी कर सकते हो। मिसलेनियस के अंदर कुछ स्पूफ के ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि प्ले स्टोर का, फोटो स्टोरेज वगैरह का, गेमिंग वगैरह का, ये सारे ऑप्शन हैं और ये प्रॉपर काम करते हैं क्योंकि इनमें से कुछ चीज़ें मैंने चेक कर रखी है। ये फिर से आपको ऑप्शन मिल जाता है यूएसबी का, जो कि हमें अबाउट के सेशन में भी मिला था। यहाँ पे अनलिमिटेड रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आपको मिल जाता है। इग्नोर Wallpaper डिमिंग रिक्वेस्ट का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। इग्नोर विंडो सिक्योर के भी ऑप्शन मिलते हैं और यहाँ पे नो रिस्ट्रिक्शन का भी ऑप्शन मिलता है, स्टोरेज का, यानी बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं जो कि आपके डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। तो ऑप्शन की कोई भी कमी नहीं मिलती है, फीचर्स की कोई कमी नहीं मिलती है। लेकिन एक छोटा सा ग्लिच जो कि ओवरले का था वो, और दूसरा यहाँ पे Wallpaper डिम किया तो वो इफेक्ट यहाँ पे नज़र नहीं आया। बाकी चीज़ें यहाँ पे काम कर रही है। और डिफ़ॉल्ट जो कैमरा हमारा यहाँ पे दिया गया है वो है हमारा लाइका का, जो कि आप यूज कर सकते हो। वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो 4K का 60 एफपीएस नहीं है, लेकिन हाँ 4K 30 FPS आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। रही बात यहाँ पे परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है वो देख लेते हैं। और हाँ, यहाँ पे जो डायलर है हमारा गूगल का है, लेकिन डोंट वरी, यहाँ पे BCR दिया गया है, जिसे आपको बस एक बार ऑन करना है, परमिशन देना है, उसके बाद आपकी कॉल रिकॉर्डिंग करेगा विदाउट अनाउंसमेंट के। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना, अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग करते हो तो यहाँ पे बेनिफिट आपको मिल जाता है। और रही बात परफॉर्मेंस क्या निकल के आता है तो उसके ऊपर एक नज़र डाल देते हैं। यहाँ पे ये है हमारा नॉर्मल टेस्टिंग का अनटूटू स्कोर, जो कि आप देख सकते हो काफ़ी कम आपको देखने को मिल रहा है। गीकबेंच भी ओवरऑल डाउन ही है और साथ साथ सीपीयू टोटल भी हमारा तीनों चीज़ें डाउन यहाँ पे दिखाई देती है। लेकिन जैसे मैं परफॉर्मेंस को बूस्ट करता हूँ उसके बाद जब मैं चेकिंग स्टार्ट करता हूँ तब आप देखो यहाँ पे किस तरीके से इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है। ये रहा हमारा परफॉर्मेंस बूस्ट करने के बाद, जो कि प्रोफाइल से बूस्ट किया, स्कोर काफ़ी बेहतरीन, और ऐसा स्कोर तो I don't think कि मैंने अभी तक किसी और रोम में देखा है। 80 तक तो क्रॉस करता है, बट ये 85 गया है, जो कि नेक्स्ट लेवल का है। वहीं पे हमारा जो सीपीयू टोटल है वो है तीन लाख सोलह हज़ार मैक्स, और मिनिमम यहाँ पे दो लाख सड़सठ हज़ार है, जहाँ पे 87 का परसेंटेज निकल के आता है, और ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। वहीं पे आप देख सकते हो गीकबेंच भी हमारा इंप्रूव हो गया, यानी तीनों के तीनों जो काफ़ी डाउन थे ना वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बेहतरीन हो जाते हैं परफॉर्मेंस बूस्ट करने के बाद। वहीं पे बैटरी ड्रॉप जो कि 62 के बाद मॉर्निंग में आता है 59, जहाँ पे 9 आवर्स 1 मिनट में 3% का बैटरी ड्रॉप गया है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और ये मैं कहूँ स्टैंड बाई काफ़ी ज़्यादा सही है, और बाकी रिजल्ट वगैरह तो मैंने आपको शो कर ही दिया। और एक चीज़ और यहाँ पे मैंने नोटिस किया कि जैसे आप यहाँ पे इसे स्लाइड करते हो कई सारे शॉर्टकट मिलते हैं, यहाँ पे आप टॉर्च को ऑन करते हो और इस तरीके से यहाँ पे स्लाइडर मिल जाता है आपको, जैसे कि आप ब्राइटनेस को यानी फ्लैश लाइट के जो लाइट है उसे आप कम और ज़्यादा कर सकते हो, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। ये हमारा हाई हो गया, ये हमारा कम हो गया। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इसे मैनेज कर सकते हो। इसके ऊपर हैप्टिक भी अप्लाई है, जैसे आप स्लाइड करें उस तरीके से आपको हैप्टिक फील होता है कर ऐसे, तो ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा सही लगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें यहाँ पे ऐड करी गई है, जो कि मुझे पसंद आया है पर्सनली और आपको भी पसंद आएगा। बट एक दो छोटी मोटी इधर उधर की चीज़ें मैंने जो आपको बताई ना, वो मे बी आप इग्नोर कर सकते हो, तो इसे मज़े से यूज कर पाओगे। और रही बात गेमिंग सेटिंग, तो वो आपको अनलॉक मिलता है, फोटो स्टोरेज भी आपको अनलॉक मिलता है, दिक्कत नहीं आती। और रही बात यहाँ पे डिवाइस सर्टिफाइड है या नहीं, तो मैं यहाँ पे जस्ट नेट कनेक्ट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे भाई कनेक्ट कर दिया है और आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमारा डिवाइस है वो आपको सर्टिफाइड देखने को मिल जाता है, जो कि मैंने पहले भी चेक कर रखा है। बस यहाँ पे जो स्ट्रॉन्ग वाला है ना, ये आपको फेल मिलता है, तो बैंकिंग ऐप वगैरह में दिक्कत नहीं आने वाली है। और डालना कैसे है, तो ऑरेंज फॉक्स का यूज करते हुए इस रोम को फ्लैश कर सकते हो और फॉर्मेट एंड रिबूट कर सकते हो, या फिर आपके पास कोई पीई साइड लोड वाला रिकवरी है तो उसके हेल्प से भी आप इसे अपने फ़ोन के अंदर डाल पाओगे, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। I hope कि आपको ये रोम रिव्यू पसंद आया होगा और इसी तरह के और अपडेट चाहिए तो रिक्वेस्ट इतना ही है, चैनल को Subscribe कर लेना ताकि आपको एवरी टाइम नोटिफिकेशन मिल सके, और प्लीज़ शेयर करना ताकि इस डिवाइस से रिलेटेड मैं और वीडियोज लेके आ सकूं। और यहाँ पे आप देख सकते हो बूट एनिमेशन जो कि मैंने कॉल टॉयस का सेट किया था, सेम उसी का एनिमेशन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो आप अपने हिसाब से इसे चेंज कर सकते हो, जैसा चाहिए वैसा आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। सो बस इतना ही सा था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata, bye bye.